प्रार्थमिक स्वास्तक केंद्र का लाखों रुपयों का बिजली का बिल बकाया होने के कारण बिजली विभाग ने काती अस्पताल की बिजली उत्तर प्रिदेश के मौजनपत में महमादाबाद के प्राधमिक स्वास्त केंद्र का बिजली का बिल 40 लाक रुपया बकाया होने के कारण बिजली विभाग के टीम ने चाकर अस्पताल की बिजली काट दी उनने यह भी नहीं सोचा कि भरती मरीजों और फ्रिजर में रखी दवाईयों का क्या होगा वही तैना डॉक्टरों ने बताया कि हम लोगों के तनख्वा से हर महिने बिजली पानी और रूम के रेट काट लिये जाते हैं फिर भी बिजली का काट जाना बहुत ही खराब काम है इसके लिए कम से कम सीमो महोदय से बात कर लेनी चाहिए थी ताकि मरीजों और दवाईयों पर कोई प्रभाव न पड़े सरकार के मदद से बिजली विभाग को हर महिने भुकतान के लिए कहा जाता तो है लेकिल यह लापारवा ही कहा से और किसके द्वारा की गई है यह जांच का विशह है पेशे महू से आसिफ रिजवी की एक रिपोर्ट अब भी सीमो सावा के बिल ना जमा करें बिजली का तो उसकी ब्याव मरीजों के आगो थोड़ा पता है जो जीवन रक्षक के उस दवाई जैसे पूलियों की वैक्सीन जो है जो फ्रिज के इलावा नहीं कहीं और नहीं र कितना परवगों की गुड़वात्ता पे कितना फरक पड़ेगा जो फ्रक पड़ेगा और पोल्चेन सिस्टेम भिगड़ा जाएगा इससे वैक्सीन थराब हो सकती है